नमस्कार, एक खबर आ रही है और ये खबर क्या वो भी बताना चाहेंगे। कहा जाता है कि माँ के पैरों तले जन्नत है। माता पिता की कदर करना हर औलाद का कर्तव्य है, क्योंकि वो औलाद जिसे माता पिता पाल पोस कर अपनी पूरी जवानी देते हैं, उसे अपनी भूख की, अपनी नींद की परवाह किए बगैर उन्हें पाल पोस कर बड़ा करते हैं। और वही बच्चे जब वो बुढ़ापे में आते, बुजुर्गी में आते, तो उनसे नज़रें चुराते हैं, उनसे किनारा कशी करते हैं। पर एक बेटा जिसने अपनी सिर्फ माँ ने इच्छा जताई कि बेटा मैं Taj Mahal, मेरी दिली इच्छा है कि मैं Taj Mahal देखना चाहती हूँ। और ये पूरी खबर क्या वो भी बताना चाहेंगे। एक 85 वर्षीय महिला ने अपने बेटे, जिसका नाम इब्राहिम है, गुजरात के कुछ इलाके में रहने वाला है, और जो महिला है, जो 85 वर्ष की जो उनकी माँ है इब्राहिम की, वो 32 साल से, यानी कि बताना चाहेंगे कि 32 साल से उन्हें बैक की प्रॉब्लम है, यानी बैक पेन से वो ग्रस्त है, जिसके चलते वो बेड पर है। जब बेटे को उन्होंने इच्छा जाहिर की कि बेटा मैं, मेरी दिली ख्वाहिश है कि मैं Taj Mahal को देखना चाहती हूँ, बेटे ने हायर अथॉरिटी से बात की कि उन्हें stretcher पर क्या मैं दिल्ली के Taj Mahal के आगरा में जा सकता हूँ। हायर अथॉरिटी ने उन्हें Taj Mahal में जाने की इजाज़त दे दी, जिसके चलते उन्होंने अपनी माँ की ख्वाहिश को पूरा करते हुए उन्होंने stretcher पर बिठाकर गुजरात से माँ, माँ को वो आगरा तक ले आए। और वहीं पर ये तस्वीर खूब तौर से यानी बड़ी तेज़ी से viral हो रही है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से माध्यम से, और काफ़ी प्रशंसा बटोरी और लाखों दिलों की, यानी लाखों दिलों को भी जीत लिया इस तस्वीर ने। जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं उसी तस्वीर है उसी इब्राहिम की, जिन्होंने अपनी माँ की जो 85 साल की उम्र है जिनकी, उन्होंने अपनी सिर्फ एक छोटी सी इच्छा जाहिर की, पर बेटे ने इस इच्छा को पूरा करते हुए एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर बात की और उन्हें stretcher पर डालकर गुजरात के कुछ इलाके से उन्होंने आगरा तक ले आए। और काफ़ी तौर पर यानी इस तरह की तस्वीर जो viral हुई रही है, जहां पर एक तरफ आज की अगर बात करें, आज के दौर में लोग किस तरह से माता पिता की निरादरी करते हैं, ये मिसाल है, उन बच्चों की मिसाल है और ये कहीं ना कहीं प्रेरणा का स्रोत है कि इंस्पिरेशन है ये बच्चा कि उसने अपनी माँ की एक दिली ख्वाहिश के लिए, और माँ भी वो बीमार है जो लगभग 32 वर्ष से बैक की प्रॉब्लम से वो बिस्तर पर पड़ी हुई हैं, बेड रिडन है, उन्हें stretcher के माध्यम से उनकी छोटी सी ख्वाहिश पूरी करने के लिए गुजरात के कुछ इलाके से उन्होंने कूच किया आगरा का, और माता माँ को उनकी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए पूरी तरह से प्रयास किया। और इसीलिए ये इस तरह की कहानियाँ लाना भी ज़रूरी है कि जहाँ पर एक तरफ वो बच्चे जो अपने माता पिता की निरादरी करते हैं, उन्हें वृद्ध अवस्था में आते ही उनसे रिश्ते नाते तोड़ देते हैं, उनका उतना ध्यान नहीं रख पाते जिससे उन्होंने, जिस माता पिता ने उन्हें पाल पोस पर बड़ा किया, उन्हें जवान किया, उन्हें इस काबिल बनाया कि वो अच्छी अच्छी नौकरियों पर, पदों पर नियुक्त, अच्छे अच्छे बिजनेसमैन बने, और जब उन्हें बच्चों की ज़रूरत होती तो माता पिता कहीं ना कहीं उन्हें नकारते हैं, माता पिता, बच्चे उन्हें नकारते हैं और उन्हीं माता पिता से नज़रें चुराते हैं। ये उन लोगों के लिए सीख है कि देखिए, एक व्यक्ति जिसका नाम इब्राहिम है, उसने अपनी माँ की एक इच्छा पूरी करने के लिए कि माँ बीमार है, 32 वर्ष से बीमारी से ग्रस्त है, माँ ने सिर्फ इतना कहा कि बेटा मेरी दिली चाहत है कि मैं Taj Mahal देखूं।
और बेटे ने आओ देखा ना ताओ देखा, माँ को stretcher में डालकर उन्होंने गुजरात के कुछ इलाके से दिल्ली की ओर यानी आगरा में आए और माँ, माँ की इच्छा को पूरा किया। वो तस्वीर जमकर सोशल मीडिया पर viral हो रही है और लोगों के दिलों में भी जगह बनाई इस तस्वीर ने और लाखों लोगों के दिलों को जीत लिया इब्राहिम ने, जिस तरह से अपनी माँ की ख्वाहिश को पूरा किया। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि माता पिता का सम्मान कीजिए। वो माता पिता कि जिन्होंने आपको अपनी नींदें हराम कर कर, अपनी नींदों की परवाह ना की, अपनी भूख को साइड पर रखकर आप लोगों को पास पाल पोस कर बड़ा किया। हालात चाहे कहीं भी रहे होंगे, चाहे पैसों की कमी हो गया, पर अपनी औलाद को माता पिता कभी भी किसी को कोई कमी नहीं आने देते। और जब माता पिता इस अवस्था में होते, जबकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत उन्हें अपनी ही औलाद की होती है, तो आप देखिए वो औलाद किस तरह से माता पिता के साथ इस तरह का बिहेव करती। कई बार हमने ऐसी चीज़ें भी दिखाई, अनाथ आश्रम बने हैं, वृद्धाश्रम बने हैं, जहाँ पर कई बार माँ बच्चे अपने माता पिता को वहाँ पर छोड़ आते हैं, यानी अपनी जिम्मेदारियों से मुँह मोड़ते हैं। उसी की एक मिसाल हम आपको बता रहे हैं कि सब उन सवालों का जवाब है कि आज के दौर में भी ऐसे बच्चे हैं जो माता पिता का आदर करते हैं, उनकी ख्वाहिशों का सम्मान करते हैं, उनकी कदर करते हैं, क्योंकि माता पिता के सिवा दुनिया में अगर कोई भी कहे कि तो कोई भी हमदर्द नहीं। यानी अपने से सदा अगर बात करें तो कोई अगर हमदर्द है दुनिया में तो आपका अपने माता पिता ही है। तो जमकर ये तस्वीर viral हो रही है और कहीं ना कहीं ये इंस्पिरेशन है। हम लोगों को सबको सीखना चाहिए कि एक व्यक्ति जिसका नाम इब्राहिम है, वो गुजरात के कुछ इलाके का रहने वाला है। माँ ने एक ख्वाहिश जाहिर की और उस बच्चे ने अपनी माँ की उस ख्वाहिश को पूरा किया। और खुद सोचिए उस माँ के दिल से कितनी दुआएं अपनी औलाद के लिए, अपने उस बच्चे के लिए निकली होंगी, जिन्होंने सिर्फ ख्वाहिश को जाहिर किया, बच्चे ने ना आओ देखा ना ताओ देखा, जाकर अपनी माता की उस ख्वाहिश को पूरा किया। अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो उन तक भी पहुंचे जो अपनी माता पिता की कदर नहीं करते, जो अपनी माता पिता की इच्छाओं का सम्मान नहीं करते। जुड़िए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।